जय जीवदानी। ब्यूटी विद astrology की फाउंडर मैं kamini khanna आप सभी समझदार श्रोताओं के साथ एक बार फिर एक चर्चा का विषय लेकर हाजिर हूँ। आज 28 अप्रैल 2022 को रात्रि 9:20 पर guru उत्तराभाद्रपदा नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं। guru इतने दिनों तक पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र में थे अपने ही स्वामी ग्रह के, और अब ये शनि के नक्षत्र उत्तराभाद्रपदा में प्रवेश कर रहे हैं आज रात्रि। अब हम स्वभाव जाने उत्तराभाद्रपदा का। इससे पहले मैं आप सबसे नम्र निवेदन कर दूं कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये YouTube channel youtube/beautywithastrology। जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉपअप होकर ऊपर बेल बटन आएगा और उसे क्लिक करते ही मेरे चैनल की सभी जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुंचती रहेंगी। मैं जो राशिफल बताती हूं वो लग्न के अनुसार है और जिन लोगों को कंसल्टेंसी चाहिए उनके लिए मैंने व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है। तो चलिए हम जानते हैं उत्तराभाद्रपदा नक्षत्र के विषय में। 26वां नक्षत्र है उत्तराभाद्रपदा और बहुत ही सकारात्मक असर देते हैं। यहाँ पर शनि संतुलन रखते हैं। इस नक्षत्र में शनि शांत रहने वाला नक्षत्र है, अनुशासित मतलब नियमों पे चलने वाला, बहुत ही प्रैक्टिकल ऐसा नक्षत्र है। इमोशनल भी है ये और दया भाव बहुत रखता है, मदद करने वाला व्यक्ति होता है जो उत्तराभाद्रपदा में पैदा होता है, कल्याणकारी होता है, सौभाग्य बढ़ाने वाला होता है, सुविधाओं को बढ़ाने वाला होता है। अब ये मीन राशि में आता है ये नक्षत्र, और मीन राशि में होने के कारण अब हम जाने कि इन दिनों मीन राशि में guru जो हैं वो विचर रहे हैं और मीन राशि में ही रहते हुए guru उत्तराभाद्रपदा नक्षत्र में आज प्रवेश कर रहे हैं। तो हम ये पहले भी जान चुके हैं कि गोचर के जो ग्रह होते हैं वो जैसे जैसे नक्षत्रों का बदलाव करते हैं वैसे वैसे उनके जो फल हैं वो बदलते जाते हैं। तो इतने दिनों तक guru जो हैं अपने नक्षत्र में रह के बहुत ही सहज थे और अपने हिसाब से, क्योंकि डिग्रीकली बहुत अभी स्ट्रांग नहीं हुए थे, फिर भी जिन लोगों को अच्छा असर आना था उन लोगों को guru का अच्छा असर आना शुरू हो गया था। अब क्या होगा, guru नक्षत्र बदल रहे हैं और guru शनि के नक्षत्र में जा रहे हैं। मेष से लेके मीन राशि वालों पर इसका क्या प्रभाव पड़ा ये तो मैं आपको बता ही रही हूँ, लेकिन ये भी बता दूं कि आपको बेसिक स्वभाव जानना है guru का और शनि का। guru जो है बहुत ही पायस, दाता, जीव आगे बढ़ने में विश्वास करने वाले, बहुत ही ज़्यादा धीर गंभीर, व्यवसाय, संतान, आपके शरीर में आपका पेट, गर्दन, गुदा, नीचे के पैर, नितंब, आपका अध्यात्म, आपकी बुद्धि, आपके पैसे, आपका बिजनेस, शादी ब्याह, इन सब के मालिक होते हैं। और ऐसे guru जब स्वग्रही हुए थे और पूर्वाभाद्रपदा नक्षत्र में थे तो ये बहुत लोगों को फायदा इन्होंने पहुंचाया होगा। अब क्या हो रहा है, guru जो है वो शनि के नक्षत्र में जा रहे हैं। शनि क्या है? शनि न्यायप्रिय, दंडप्रिय, कठोर, लेकिन अपनी दशा भुक्ति में जब अच्छे होते हैं तो कई बार बहुत ज़्यादा फायदा देने वाले, सोने की दीवारें खड़ी करने वाले, इंसान को आध्यात्मिक guru बनाने वाले, बहुत ही ज़्यादा ऊंचाइयों पर ले जाने वाले। इससे ज़्यादा कोई ऊंचाइयों पर लेकर नहीं जाता जो शनि लेकर जाते हैं। तो चलिए, ये जो दो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि उत्तराभाद्रपदा नक्षत्र में शनि जो हैं वो सकारात्मक रहते हैं और दंड देने के लिए नहीं आए, क्योंकि ये guru के घर का नक्षत्र है। और आप यहाँ जान ले कि guru भी अपना बहुत सारा पॉजिटिवनेस देने के लिए इस घर में आए हैं। तो हम जानते हैं कि क्या दो तरह के असर हो सकते हैं अब guru के उत्तराभाद्रपदा नक्षत्र में प्रवेश करने से। भले ही guru उत्तराभाद्रपदा नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं, आप सब राशि वालों को ये जानना जरूरी है कि शनि इन दिनों मंगल के साथ कुंभ में विराजमान है, जिसके विषय में मैंने आपको विस्तृत वीडियो भी दिया है मंगल शनि युति का, जो ये थोड़े दिनों के लिए होगी। और साथ साथ आपको मैंने शनि के परिवर्तन का भी वीडियो दिया है, डिस्क्रिप्शन में दोनों लिंक डाल देती हूँ, देख लीजिए। मेष से लेके मीन राशि तक पूरी चर्चा की है, हर राशि की अलग अलग, उसको देखिए ध्यान से। अब ये जो guru असर देंगे उत्तराभाद्रपदा नक्षत्र में जाकर, इसका असर भी तभी लागू होगा जब मंगल शनि अलग हो जाएंगे, तब जाकर guru अपना अच्छे से असर दे पाएंगे। और एक बात यहाँ बताने लायक है कि जिन लोगों को guru ke upaay, जिन लोगों को शनि के उपाय, जिन लोगों को मंगल के उपाय चाहिए, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है। और मंगल शनि युति के लिए महामृत्युंजय का भी डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, उसे गौर फरमाइए, देखिए। जानते हैं मेष से लेके मीन राशि पर इसका संक्षेप में प्रभाव। मेष राशि, guru आपके भाग्य भाव का और द्वादशेश भाव का स्वामी है और वो चला जाता है शनि के नक्षत्र में। कार्यों में थोड़ा विलंब हो सकता है, शनि के नक्षत्र का जो स्वभाव है आपको बताऊं, लेकिन पुख्ता कार्य करेगा, ठोस कार्य करेगा। आपके जो अगर प्रेम संबंध होंगे तो वो लंबे चलेंगे, वो लोग आपका साथ निभाएंगे। इसके साथ साथ अगर विदेश में कोई काम बनता है तो वो भी लंबा चलेगा और खर्च भी दीर्घ हो सकते हैं। अनुबंध आते आते थोड़े लेट हो सकते हैं, लेकिन बनेंगे ज़रूर।
द्वादश भाव में guru आध्यात्मिक उन्नति करने वाला होता है, तो ये भी समझिए कि शनि के नक्षत्र में रह के आपकी आध्यात्मिक सात्विक उन्नति हो सकती है। वृषभ राशि, guru लाभ भाव में आया है और शनि के नक्षत्र में। यहाँ पर आपको जो पैसा देने वाला है उसमें विलंब जरूर करा सकता है, लेकिन ये पैसा आपके पास चिरकाल टिका रहेगा। अगर केसेस हैं, विवाद हैं, तो इनमें थोड़ी देरी लग सकती है सॉर्ट आउट करने में। आपके कार्य बड़ी शिथिलता से बनेंगे, लेकिन लंबे काल के लिए बनेंगे। आप ये भी समझ लीजिए कि आप बड़ा तोल मोल के और समझ बूझ के काम करेंगे, किसी भी गलत व्यक्ति के साथ हाथ नहीं जोड़ेंगे। टोटलिटी में देखूं तो ये उत्तराभाद्रपदा में guru का जाना आपके लिए शुभ है। guru आपके अष्टम भाव के स्वामी हैं, guru आपके लाभ भाव के स्वामी हैं। तो पहले कुछ दिन 2 से 3 महीना आपको तबीयत संभालने की थोड़ी ज़रूरत पड़ेगी। मसल से रिलेटेड या आपको कोई नर्व्स से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो संभल के रहिएगा, या गैस रिलेटेड प्रॉब्लम है तब भी संभल के रहिएगा। मिथुन राशि, आपके लिए guru दशम भाव में राज कर रहे हैं, आपकी नेकनामी हो रही है। guru के नक्षत्र में guru थे, अब वो उत्तराभाद्रपदा में प्रवेश कर चुके। कार्यों में थोड़ा विलंब तो हो सकता है, लेकिन आपके जो कार्य होंगे वो दीर्घकालीन आपको फायदा देने के लिए होंगे। याद रखें कि आपकी तबीयत थोड़ी सी गड़बड़ अगर हो तो उसको सुधारने के लिए जो आप इलाज भी करेंगे वो इलाज लंबा चल सकता है, लेकिन आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। आपके पिता की भी यही हाल रहेगा। अगर आपको कोई ऐसा काम करना है, जैसे सात्विकता का काम तो आप अगर करते ही हैं, लेकिन लोहा, लकड़ी, पेट्रोल और इससे जुड़े हुए नेतागिरी, अभिनेतागिरी, पब्लिक से रिलेटेड कोई काम या ऊंचे ओहदों पे जाना, तो ये काम अब आपका टिका हुआ काम होने जा रहा है। कर्क राशि, कर्क राशि के लिए guru के उत्तराभाद्रपदा नक्षत्र में जाने से आपके अष्टम भाव में शनि विचर रहे हैं और guru भाग्य भाव में। ऐसे में guru आपको तबीयत के लिए कॉन्शियस कराएंगे, शादी के लिए प्रवृत्त करेंगे। अगर आप बड़े दिन से कह रहे थे मैं शादी नहीं करूंगा या करूंगी, उसके लिए प्रवृत्त करेंगे और आपको एक ऐसा साथी मिल सकता है इस दौरान जब तक guru उत्तराभाद्रपदा में हैं, जो लंबे समय तक आपका साथ दे, बड़ा ही कठोर हो, शासक हो, लेकिन आपको प्रिय हो। साथ साथ आपके व्यावसायिक पार्टनर भी इसी प्रकार के मिल सकते हैं। आपकी तबीयत को ठीक करने के लिए guru हर संभव कोशिश करेगा। कार्य भी ऐसे होंगे जो आपके विवाहित जीवन या व्यावसायिक जीवन के साथी के साथ मिल के होंगे और आप आगे बढ़िए।
सिंह राशि, सिंह राशि के लिए अब गुरु की ये जो उत्तराभाद्रपदा नक्षत्र में प्रवेश की स्थिति है, ये कहती है आपसे कि आप अपनी तबीयत सुधारने के पीछे व्यवसायिक और विवाहित जीवन के जो साथी हैं उनसे आपके संबंध सुधारने के लिए लगेंगे और ये इसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। अगर आप विवाहित नहीं हैं तो आपकी शादी के योग जो रुके हुए थे वो अब खुल जाएंगे। शादी अगर आप अगली अप्रैल के बात करें, अभी अगर तय भी कर लें तो वो अच्छा रहेगा, आपको साथी एकदम परफेक्ट मिलेगा। ये स्थितियाँ ये 20 मई के बाद बेहतर बनेंगी। जब तक मंगल शनि युति है तब तक थोड़ा संभल के आपको चलना पड़ेगा। साथ में अगर आपके विरोधी सक्रिय हैं तो आपको उनसे सावधान रहना पड़ेगा। आपको लोन्स वगैरह लेने में थोड़ी बहुत तकलीफ हो सकती है। कन्या राशि, शनि के नक्षत्र में गुरु का प्रवेश, अगर कोई शादी के प्रस्ताव आ रहे थे तो उनमें थोड़ा विलंब हो जाना, लेकिन साथी का परफेक्ट मिलना, आपका कुछ ऐसा काम जो लोन्स वगैरह से रिलेटेड था तो उसका बन जाना, लेकिन मंगल शनि युति के बाद उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देती हूँ। और अपनी तबीयत के लिए हर संभव कोशिश करिएगा, जो भी डायग्नोज होगा आपको लंबे समय तक वो फायदा देगा। व्यावसायिक जीवन का पार्टनर आपको आगे लेकर जा सकता है। तुला राशि, आपके लिए गुरु का उत्तराभाद्रपदा में प्रवेश ये कहता है कि आपकी अध्ययन पढ़ाई इसमें उन्नति हो सकती है। माता का सहयोग रहेगा। आपके बिजनेस या आपके लोन्स वगैरह लेने में आप आगे बढ़ सकते हैं। आपके घर वगैरह बनाने में आपके पैसे खर्च हो सकते हैं या लोन मिल सकता है। वाहन खरीदने के लिए उत्सुक हैं आप, वो भी हो सकता है। बच्चों का इसमें भला हो सकता है और दीर्घकालीन बच्चों को फायदे भी हो सकते हैं। वृश्चिक राशि, घर परिवार में आपको चिंता है पैसा लाने की, आपको चिंता है कि अपना घर बनाना है, रेनोवेशन करनी है, वाहन खरीदना है, बच्चों के लिए बहुत चिंता है, तो उनसे भी रिलेटेड अब जो कार्य होंगे वो दीर्घकालीन अच्छे होंगे। आपके पराक्रम उत्साह में जो वृद्धि होगी उसमें सात्विकता भी होगी और शुभ यात्राएं भी आपकी हो सकती हैं। धनु राशि, आपके लग्नेश गुरु चतुर्थ भाव में बैठकर अब आपको डिसीजन देते हैं कि पैसा कैसे कमाना है दीर्घकाल के लिए, उसके लिए कितनी मेहनत करनी है दीर्घकाल के लिए, और साथ साथ आपके छोटे भाई बहन और परिवार का फुल सपोर्ट रहेगा। माँ का सपोर्ट तो बना ही हुआ है। मकर राशि, आपके लिए अब आपके लग्नेश शनि के नक्षत्र में गुरु जाकर बैठ रहे हैं, तो आपको फायदा तो दे ही रहे थे guru, विदेश से रिलेटेड, विद इन इंडिया से रिलेटेड। अब जो पैसा आएगा उसको दीर्घकालीन कैसे टिकाना है ये भी सिखाएंगे। यात्रा में आपको कोई कठिनाई ना हो इसकी खबरदारी वो खुद लेंगे और आपकी हेल्थ और कॉन्फिडेंस और पर्सनालिटी को एनहांस करने के लिए आए हैं guru. कुंभ राशि, कुंभ राशि के लिए अब आपके लग्न में शनि तो आ गए, लेकिन जो वहाँ मौजूद है मंगल, उनको जाने दीजिए और उसके बाद ये guru आपको फ़ायदा देना शुरू कर देंगे। आपके बोली में, व्यवहार में थोड़ी कठोरता तो आएगी। आप हो सकता है अपना कॉन्फिडेंस इतना गेन कर लें, पैसा कमाने में लग जाएं, बोलने चालने के बिजनेस से आपको फ़ायदा हो, सिंगिंग वगैरह करते हैं तो उसमें फ़ायदा हो, कंसल्टेशन काउंसलिंग करते हैं तो उसमें फ़ायदा हो, अध्यापक हैं, लेक्चरर हैं तो उसमें फ़ायदा हो, प्रेम संबंध हैं तो परिवार के सपोर्ट से शादी हो जाए। और ये शादी के लिए थोड़ा रुकना पड़ेगा आपको, लेकिन उचित गठबंधन ज़रूर हो सकता है। साथ साथ ये भी समझ लें कि जो पैसा आएगा वो दीर्घकालीन टिकेगा। मीन राशि, लग्न में guru, उत्तराभाद्रपद नक्षत्र में कठोर हो जाएंगे आप, अपनी पर्सनालिटी को कॉन्फिडेंट पाएंगे, अपने प्रेमी से फिर से गठबंधन करने की आपकी पूरी इच्छा है, जिनसे आपने पीछे मनमुटाव कर लिया था, अब वो स्ट्रांग हो चले हैं और आपको उनके साथ मिलने की इच्छा है। आपके कई सारे ऐसे काम जिसमें विदेश रिलेटेड काम अटके हुए हैं वो भी हो जाएंगे। खर्चे दीर्घकालीन भलाई के लिए हो सकते हैं। इनकम पाने के लिए आपकी पर्सनालिटी से रिलेटेड आप सारे उपाय करेंगे, मेहनत करेंगे। केसेस और विवाद आपके सॉर्टेड हो जाएंगे, लेकिन बहुत लंबे और धीमे धीमे अंतराल के बाद। मैं kamini khanna बता रही थी guru के मीन राशि में रहते हुए उत्तराभाद्रपदा नक्षत्र में प्रवेश के बाद क्या होगा। फिर मिलूंगी इसी तरह कोई नई चर्चा लेकर, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। धन्यवाद और नमस्कार।